विमान पत्तन प्रादिकरन द्वारा जारकन के संथाल परगना शेत्र के प्रवेश द्वार के रूप में प्रसित देवगर में एक नए हवाय अड़े के निर्मान की योजना बनाई गई है ये हवाई अड़ा, DRDO, जारकन सरकार एवं भारतिय विमान पतन प्रादिकरन के सहयोग से Airbus 320 किसम के विमानों की उडान के लिए तयार किया जा रहा है 600 एकर शेत्रफल में फैले इस हवाई अड़े के निर्मान की लागत लगबग 400 करोर रुपए होगी देवगर हवाई अड़े की विकास परियोजना का शिला न्यास माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के करकमलो द्वारा किया जा रहा है अत्यादुने की आत्री सुविधाओं से लैस ये नया टर्मिनल भवन स्थान्य जन जाती कला तथा राजी के परियटन स्थलों के माध्यम से शेत्र की समृद्ध संस्खिती को उजागर करेगा देवगर हवायड़े के विकास से परियटकों विशेश रूप से बैद्यनात मंदिर में दर्शन हेतु आने वाले लाखों श्रधालूं को सुविधा होगी हवायड़े के विकास से पर्याटन को भढ़ावा मिलेगा तथा आजी विकाहे तू पर्याटन पर निर्भर स्थान ये आबादी के लिए रोजगार के नए अफसर उत्पन होंगे राची के बाद अब देवघर हवायड़ा भी देश की अन्य भागों से जुड़कर जारकन के उजवल एवं सम्रिद्ध भविश्य के निर्मान में सहायक होगा